अश्ट सिद्धिनो निदि के दाता, असबर दीन जान की माता, राम रसायन तुमरे पासा, सदा रहो रगुपति के दासा अर्थात हे हनुमान जी जानकी माता यानी सीता माता ने आपको वरदान दिया है जिससे आप आठों सिद्धियां और नौ निदियां किसी को भी दे सकते हैं आपके पास राम नाम का रसायन है आप सदा से भगवान श्री राम के सेवक रहे हैं नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप हमारी चैनल में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ आपका दोस जैश वागेला founder of dharmicstory.com and secret mysteries दोस्तों आज की वीडियो बहुत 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 महत्वपूर्ण है इस वीडियो को ध्यान से आखिर तक जरूर देखेगा क्योंकि आज हम श्री हनुमान जी को प्राप्त नव निधियों के बारे में विस्तार से जानेंगे और पिछली वीडियो में पूछे गए सवाल का सही जवाब जानने और तीन सही जवाब देने वालों के नामों का शाउट आउट देखने के लिए वीडियो को अंत तक जरू देखेगा दोस्तो आज का सवाल है भगवान श्री राम को हनुमान जी किसके समान प्रिया है ओप्शन्स है नारत भरत लक्षमन या शत्रुगन दोस्तो इस सवाल का उत्तर आप कमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा इस सवाल का सही जवाब मैं अपनी अगली वीडियो में बताऊँगा और सही उत्तर देने वालों में से तीन लोगों की नामों का शाउट आउट भी अगली वीडियो में करूँगा तो उत्तर जरूर दीजेगा कमेट में यानि मिष्ड निधी माना जाता है कि नव निधियों में केवल खर्व निधी को छोड़ कर शेश आठ निधियां पद्मिनी नामक विद्या के सिद्ध होने पर प्राप्थ हो जाती है परन्तु इन्हें प्राप्थ करना सरल नहीं है जानकारों की माने तो अगर किसी व्यक्ति को ये निधियां प्राप्थ हो जाए तो वो संसार की कोई भी चीज हासिल कर सकता है तो आईए इन नो निधियों के बारे में विस्तार से जानते हैं पहली निधी है पद्म निधी पद्मनिधी के लक्षणों से युक्त मनुश्य सात्विक गुन युक्त होता है तो उसकी कमाई गई संपदा भी सात्विक होती है सात्विक तरीके से कमाई गई संपदा पीढियों को तार देती है इसका उप्योक साधक के परिवार में पीढियी दर पीढियी चलता रहता है सात्विक गुणों से संपन्व्यक्ति स्वर्न चांदी आदी का संग्रह करके दान करता है दूसरी निधी है महापद्म निधी महापद्म निधी भी पद्म निधी की तरह ही सात्विक ही है लेकिन इसका प्रभाव साथ पीढियों के बाद नहीं रहता इस निधी से संपन्व्यक्ति दानी होता है ऐसी निधी व्यापार द्वारा ही प्राप्त होती है इसलिए इस निधी से संपन प्राणी में दोनों ही गुणों की प्रधानता होती है लेकिन इस निधी को मधुर स्वभाव वाली निधी कहा गया है ऐसा व्यक्ति जनहित में काम करता है और इस तरह इस निधी का प्रभाव तीन पीडियों तक रहता है चौथी निधी है मुकुंद निधी मुकंद निधी में पुर्णत रजोगुण की प्रधानता रहती है इसलिए इसे राजसी स्वभाव वाली निधी कहा जाता है इस निधी से संपन व्यक्ति या साधक का मन भोगादी में ही लगा रहता है यह निधी एक पीढ़ी के बाद नश्ट हो जाती है पांचवी निधी है नंद निधी नंद निधी में रज और तम गुणों का मिश्रन होता है माना जाता है कि यह निधी साधक को लंबी आयू वो निरंतर तरक की प्रदान करती है यह व्यक्ति कुटुम्ब की नीव होता है तारीव से खुश होता है चटी निधी है मकर निधी मकर निधी को तामसी निधी कहा गया है इस निधी से संपन्न साधक अस्त्र शस्त्र को संग्रह करने वाला होता है ऐसे व्यक्ति का राजा और शाशन में दखल होता है वह शत्रु उपर भारी होता है और युद्ध के लिए तयार रहता है लेकिन उसकी मौद भी इसी कारण होती है साथवी निधी है कच्छब निधी कच्छब निधी का साधक अपनी संपत्ति को चुपा कर रखता है ना तो स्वयम उसका उप्योग करता है ना करने देता है वह साप की तरह उसकी रक्षा करता है और किसी को भी अपनी संपत्ती के पास भटकने भी नहीं देता आठवी निधी है शंक निधी शंक निधी को प्राप्त व्यक्ति स्वयम की ही चिंता और स्वयम के ही भोग की इच्छा करता है वह कमाता तो बहुत है लेकिन उसके परिवार वाले गरीबी में ही जीते हैं ऐसा व्यक्ति धन का उपयोग स्वयम के सुख भोग के लिए करता है जिससे उसका परिवार दरिद्रता में जीवन गुजारता है नवी निधी है खर्व निधी खर्व निधी को मिश्रित निधी भी कहते हैं नाम के अनरूप ही यह निधी अन्य आठ निधियों का समिश्रम होती है इस निधी से संपन्न व्यक्ति को मिश्रित स्वभाव का कहा गया है उसके कार्य और स्वभाव के बारे में भविश्यवानी नहीं की जा सकती उसका जीवन वह व्यावहार उतार चड़ाव भरा रहता है इस निधी से प्रभावित व्यक्ति उसके स्वार्त के लिए किसी भी हद तक जा सकता है और वह अनिस्चई स्वभाव का होता है दोस्तो अब हम जानेंगे हमारी पिछली वीडियो में पूछे गए सवाल के जवाब के बारे में सवाल था समुद्र लांगते समय हनुमान जी ने प्रभू श्री राम की मुद्री का कहां रखी थी ओप्शन्स थे मुठी में, मुख में, माते पर या गले में इसका सही उत्तर है मुख में इस प्रसंग का वर्णन श्री हनुमान चाले सा में भी दिया गया है प्रभू मुद्री का मेले मुख माई, जलदी लांगी गए अचरज नाई अर्थात, इसमें कोई अचरज या आस्चर्य नहीं है कि आपने भगवान श्री राम की अंगुठी को मुख में रख कर समुद्रों को लांग लिया इस सवाल का उत्तर तो अनिकों लोगों ने दिया उनमें से तीन लोगों की नामों का मैं शाउट आउट करूँगा जोकी है हरशुल कोटावाला, सत्यम श्रिवास्तव और प्रितियादव आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस सवाल का उत्तर देने के लिए श्री हनुमान जी की कृपा आप और आपके परिवार पर हमेशा बनी रहे तो दोस्तों कैसी लगी आज की ये वीडियो, वीडियो को लाइक और शेर जरूर करिएगा ताकि जादा से जादा लोगों तक श्री हनुमान जी की महिमा को हम पौझा सके और जल्द ही हम ऐसे ही इंटरस्टिंग टॉपिक के साथ वापस लोटेंगे तब तक जै श्री राम जै हनुमान